नमस्कार, मैं doctor Sanjay Manohar Ayde, government college of education, Bilaspur, Chhattisgarh से हूँ। यहाँ पर मैं कक्षा पाँच से कक्षा नौ के बीच पढ़ाए जाने वाले क्षेत्रमिति के कुछ प्रमुख सूत्रों से संबंधित बच्चों के लिए कुछ अध्यापन सामग्री लाया हूँ, जो ज़ीरो कॉस्ट टीचिंग एड है। हमारे बच्चे हमेशा पूछते हैं कि ये सूत्र आया कहाँ से, और पहले जब हम पढ़ते थे तो सूत्र हम केवल बताते थे और बच्चे उसको हल करने के लिए बाध्य होते थे। लेकिन आज ये सूत्र आया कहाँ से, उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देने की एक छोटी कोशिश कर रहा हूँ। सर्वप्रथम आयत का क्षेत्रफल, जो कि बच्चों के पूर्व ज्ञान पर आधारित है। हम बच्चों को एक आयताकार, कोई भी ए फोर साइज का कागज़ भी हो सकता है, और उससे उन बच्चों को पूछ सकते हैं कि इसकी ज्यामितीय आकृति कैसी है। जैसी हमारा बच्चा चूँकि उसके पूर्व ज्ञान पर पूछा हुआ प्रश्न है तो बहुत अच्छे से उसका जवाब देने के लिए तत्पर रहता है। वो बता सकता है कि उसकी ये भुजा जो है वो लंबाई भुजा है और ये भुजा जो उसकी चौड़ाई भुजा है। अगला प्रश्न हम उनसे कर सकते हैं कि इस आयताकार वस्तु का क्षेत्रफल हम कैसे ज्ञात करेंगे। इस प्रश्न का उत्तर भी हमारा बच्चा बहुत अच्छे से बता सकता है कि सर, हम स्केल की सहायता से इसकी मापन कर सकते हैं, इसको नाप सकते हैं और इसकी लंबाई भी नाप सकते हैं, चौड़ाई भी नाप सकते हैं। लंबाई और चौड़ाई नापने के उपरांत हम इन दोनों का आपस में गुणा करके जो आता है हल, वो उसका वर्ग सेंटीमीटर या वर्ग मीटर जैसी भी इसकी इकाई हो, उसका क्षेत्रफल बहुत आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम अपने बच्चों को यह भी कह सकते हैं कि चलिए इसको हम इस प्रकार से राउंड शेप दे देते हैं। अब जब हम इसको राउंड शेप दे दिया तो ये कैसी ज्यामितीय आकृति बन गई। तो बच्चा बड़े ध्यान से देखने के बाद इसको पाता है ये तो उसकी चीर परिचित आकृति है और ये एक बेलनाकार आकृति है। उनसे पूछा जा सकता है कि अभी-अभी आपने बताया था कि इसमें लंबाई भुजा कौन सी है, चौड़ाई भुजा कौन सी है और वो कहाँ गई। तो बड़े आसानी से वो देख के बता सकता है। एक बार वो खोल भी लेगा और फिर उसको लगा के देखेगा कि मैंने लंबाई जो बताई थी वो इस प्रकार से वृत्ताकार स्थिति में बदल गई है और जो चौड़ाई बताई थी वो लंब ऊंचाई में बदल गई है। तो देखता है कि वृत्ताकार वस्तु का क्षेत्रफल जिसको हम परिधि कहते हैं, वृत्त की परिधि, क्योंकि यह वृत्ताकार हो गया है, तो वृत्त की परिधि टू पाई आर, और जो उसकी चौड़ाई है वो उसकी लंब ऊंचाई बदल गई है, जो कि एच हम मान रहे हैं। तो टू पाई आर अर्थात लंबाई, एच उसकी चौड़ाई, तो लंबाई गुणित चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल, टू पाई आर गुणित एच बराबर टू पाई आर एच, जो कि बेलन का वक्र पृष्ठ है, टू पाई आर एच। इसी क्रम को अगर आगे और बढ़ाएं तो हम बोलते हैं कि भाई देखिए, इसमें अगर मैं कोई चीज़ भरता हूँ तो इसमें कितना सामान, पानी या कोई द्रव्य आएगा और इसको क्या कहेंगे। बड़े आसानी से उत्तर दे सकता है कि सर ये तो आयतन हो गया। तो चलिए इसका भी देखते हैं। अभी अभी आपने बताया कि इसका जो क्षेत्र कैसा हो गया, वृत्ताकार हो गया है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। बच्चा आसानी से उत्तर देता है कि सर पाई आर स्क्वायर, और ये जो है उसका चौड़ाई वो पुनः ऊंचाई के रूप में है, फिर लंबाई गुणित चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल, pi r square into H बराबर पाई आर स्क्वायर एच, ये बेलन का आयतन। ये सूत्र इस प्रकार से आते जा रहा है। इसी क्रम को और आगे बढ़ाते हैं, हम बोलते हैं इसका संपूर्ण पृष्ठ कैसे ज्ञात करेंगे। जैसा कि है संपूर्ण, पूरा, ऊपर का भी नीचे का भी और ये पृष्ठ भी। तो देखता है कि यहाँ भी वृत्ताकार है, यहाँ भी वृत्ताकार है, और अभी-अभी उसने उसका वक्र पृष्ठ भी ज्ञात किया है। तो बड़े आसानी से उसका उत्तर वहाँ दे सकता है कि आयताकार शीट अगर हमने लिया है तो उसका क्षेत्रफल हमने लिया लंबाई गुणित चौड़ाई, बेलन के आधार की परिमाप गुणित चौड़ाई हुआ है टू पाई आर गुणित H, two pi r H. इसी क्रम में अगर हम आगे बढ़ा रहे हैं तो टू पाई आर एच धन two pi r into two pi r, तो ये कितना हो गया two pi r plus two pi r, तो टू पाई आर स्क्वायर. इसको जब हल करते हैं तो टू पाई आर कॉमन निकाल के एच प्लस आर बेलन का संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा। तो ये एक बहुत सिंपलेस्ट वे में हम बच्चों के साथ इस प्रयोग के द्वारा बच्चे खेल खेल में ये सूत्र आए कहाँ से और इसको किस प्रकार से हम अपने जीवन में उसका उपयोग करेंगे, बहुत आसानी से बच्चों को बताया जा सकता है। धन्यवाद।